सौता खरा-खरा में आज समझते हैं मार्केट का क्या रहा ट्रेंड और आगे किन स्टॉक्स में आपको करना है फोकस और किन स्टॉक्स से बनानी है आपको दूरी उसकी चर्चा करें उससे पहले समझ लेते हैं सेंसर्स की क्लोजिंग आज लगबग 99.62724 पे होती हुई नज आया बैंक निफ्टी में थोड़ा सा दबाव रहा और बैंक निफ्टी की क्लोजिंग यहां पर 44 पॉइंट निगेटिव 43,944 से नीचे होती हुई नजर आई ओवराल एडवांस डिकलाइन पे अगर ध्यान दें तो 33 ऐसे स्टॉक रहे जिनमें की बढ़त देखने को मिली और 17 स्टॉक ऐसे रहे जिनमें की निफ्टी के इंडेक्स में गिरावट देखने को मिली। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पर ये कि आज हफ़ते की शुरुआत में भी मार्केट में बहुत ज़्यादा अग्रिसिव पाइंग या फिर अग्रिसिव सेलिंग पर देखने को मिल सकता है फिल्हाल टॉप गेनर की आज बात करें तो बीपी सीयल 371 पे ख्लोज होता हुआ नजर आया तीन परसेंट ऊपर SCL 1149 के पास ख्लोज होता हुए नजरा आया 5% उपर infosys यहां पर जो है वो भी 5% उपर क्लोज होता हुए नजरा आया 1291 ए एंटी PC 185,70 के पास ख्लोज होते हुए नजरा आया लगबग पतर ने 2% उपर साथ ही अदानी enterprises यहाँ पर 1.5% के करीब की positive closing करने में काम्याब रहा losers की अगर बात कर लेते हैं तो loser में भी थोड़ा सा negative trend रहा लेकिन ज़्यादा पड़े गरावाट नहीं देखने को मिली Power Grid Corporation 241.65 के पास close होता हुगा नजर आया लगबग 1.5% नीचे L&T यहाँ पर close होता हुगा नजर आया 23.40 के पास around 1% नीचे Supply 1% नीचे close होता हुगा नजर आया 960 के पास Titan 1% नीचे लगबग close होता हुगा नजर आया 28.53 के पास और साथ ही मारुति सुजुकी भी यहाँ पर पौने परसंट की गिरावट देखने को मिली 95.550 के पास close होता हुगा नजर आया एक बार derivative data यहाँ पर अगर analysis करें तो आपको समझ में आएगा कि Nifty की जो range है वो अभी कहीं न कहीं से 18.700 के एक resistance को बना रही है lower side पे 18.550 और 18.480 यह आपके support zone होंगे अगर यहाँ पर call और put के ratio को भी देखते हैं तो भी आपको यही indication साफ साफ नजर आ रहा है बैंक Nifty में भी यहाँ पर जो closing रही वो काफी हद तक साइडवेस closing कह लें क्योंकि 44.00 नीचे ज़रूर close हुआ लेकिन 44.000 पे call और put की fight यहाँ पर देखने को मिल रही है और इसी वजह से इस level के आसपास ही यहाँ पर market move कर रहा है range की बात कर लेते हैं तो 43.800 से 44.100 का range अभी market में बना रहेगा फिलहाल कुछ stocks जिन पर आपको कल buy की position बनानी है उसकी तरफ अगर ध्यान देते हैं तो सबसे पहला stock आटा है REC limited हाला कि यह stock पिछले कुछ महीनों में अच्छा खासा चला है लेकिन आज भी इसमें दमखम बचा है तो कल के market में आपको trade करने के लिए REC पर buy की position बनानी है target होगा 160 का stop loss होगा 152 का दूसरी stock की बात करें तो इस समय जोती लैब यहाँ पर एक positive momentum बना रहा है आप इसमें buy की position बना सकते हैं 208 रुपए के पास target होगा 214 रुपए का stop loss होगा 205 रुपए का साथी BSC खास और से Bombay Stock Exchange का जो stock है उसमें भी एक positive momentum यहाँ पर बनता होगा नजर आ रहा है 570 के पास close हुआ है आप यहाँ पर एक buy की position बना सकते हैं target होगा 590 रुपए का और stop loss रख सकते हैं आप 560 रुपए का दूसरे stock है दीपक fertilizer जिसमें कि गिरावट देखने को मिल सकती है target की बात करें तो 545 के target देखने को मिलेंगे overall एक downtrend यहाँ पर देखने को मिल रहा है साथ ही यहाँ पर अगर overall देखा जाए stocks में future stocks हैं तो बायो कॉन में दी एक यहाँ पर short generate होता हुए नजर आ रहा है और 235 के लक्ष यह achieve कर सकता है लोजी के 241 रुपए का और stop loss होगा 244 रुपए का तो ऐसे यह stock है जिनमें कि आपको buying momentum यहाँ पर बना कर रखना है और जिन stock से दूरी बनाने को कई या फिर यह कहें कि इनमें sell की रंडिती बनाकर market से अच्छे पैसे कमाई जा सकते हैं